नमस्कार, आप देख रहे हैं News Tak और मैं हूं आपके साथ निधि तनेजा। और आज हमारे साथ एक और खास मेहमान मौजूद है, टॉपर स्टूडेंट है, सीए का एग्जाम जिसके हाल ही में रिजल्ट आए थे उसको टॉप किया है मीत अनिल शाह ने। मीत, आपका बहुत बहुत स्वागत है News Tak पर।
Thank you, thank you.
मीत, सबसे पहले तो ये बताइए, उम्मीद थी कि फर्स्ट रैंक आ जाएगी? और यहाँ ये भी नहीं भूलना चाहिए कि 2019 के इंटर एग्जाम में भी आप टॉपर ही रहे थे।
हाँ, तो इंटर सी में मेरी सेकंड रैंक थी, बट अभी आपको ये पता है कि आईसी एग्जाम्स कितनी डिफिकल्ट होती है और डिफिकल्टी के साथ साथ अनप्रिडिक्टेबल भी बहुत होती है, तो कभी क्या हो जाए बोल नहीं सकते।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी।
तो इसीलिए मैंने पहले से एक्सपेक्टेशन नहीं रखी थी, बस मैंने ऐसे होप रखी थी कि जितनी मैंने 3 साल मेहनत की है, जितना मैंने अपना ज्यादा से ज्यादा एफर्ट डाला है, उसके कमेंसुरेट मार्क्स आ जाए, अच्छे से पास हो जाऊँ।
जी जी,
बट एक्सपेक्टेशन नहीं रखी थी मैंने।
मतलब रैंक एक्सपेक्ट नहीं की थी आपने बिल्कुल भी?
नहीं, मुझे पता था कि मैंने जितना मेहनत किया है, जैसे मेरे पेपर्स गए उससे मैं डेफिनेटली पास हो जाऊंगा।
जी
कितने मार्क्स आएंगे, कौन सा रैंक आएगा, सिंगल डिजिट रैंक आएगा, वो सब मुझे भी नहीं पता था, एक्सपेक्ट भी नहीं किया था मैंने।
जी, ये झूठ तो नहीं है कहीं? क्योंकि देखिए जो सोचता है कि पास हो जाऊंगा और रैंक आने में, वो भी फर्स्ट रैंक आने में बहुत ज्यादा फर्क होता है। और क्या होता है कि हम एक छोटा मोटा एग्जाम भी देकर वापस आते हैं मीत, तो वहां पे हम जरूर कैलकुलेशन अपनी पूरी लगा लेते हैं। और खास तौर पर जब हम एक कोचिंग इंस्टीट्यूट के साथ एनरोल्ड होते हैं, रजिस्टर्ड होते हैं, तो वो सारी कैलकुलेशन लग चुकी होती है और एक आइडिया जो है वो लग जाता है। लेकिन ये बात आपकी सच माने कि आपने बिल्कुल भी कोई कैलकुलेशन नहीं की, कुछ आइडिया आपको नहीं था इस बात का?
देखिए, कैलकुलेशन करता ना तो मैं एग्जाम के बाद भी एग्जाम के बारे में ही सोचता रहता, वो मेरे दिमाग से भी एग्जाम्स निकल ही नहीं पाते।
जी जी,
तो मैंने सोचा कि कैलकुलेशन करने से कुछ फायदा नहीं है, जो होना था वो लास्ट डे ऑफ एग्जाम तक मैं कर सकता था।
ये अच्छी बात है वैसे। जी जी।
अभी मैं कितना भी सोचूं, कितना भी टेंशन लूं, कितना भी कैलकुलेशन करूं, कुछ चेंज होने वाला नहीं है उससे।
हम्म। जी।
तो इसलिए मैंने एक्सपेक्टेशन डेवलप नहीं की थी।
हम्म।
एक्सपेक्टेशन डेवलप करने के लिए back of the mind calculation चाहिए, बट होप के लिए सिर्फ थोड़ा विश्वास चाहिए खुद पे और अपने वेल विशर्स पे।
जी
तो इसलिए मैंने होप रखी थी, एक्सपेक्टेशन नहीं।
जी,
तो हाँ, मेरे हिसाब से तो आप सच मान सकते हैं मेरी बात।
<laughs> झूठ नहीं है, चलो कम से कम इतना हम मान गए। अच्छा, प्रेपरेशन की आपकी बात करेंगे कि स्ट्रैटेजी, क्योंकि तमाम जो दर्शक है हमारे साथ, स्टूडेंट्स भी काफी जुड़े होंगे सीए के, और बहुत ही टफ एग्जाम माना जाता है। मैं खुद ऐसे स्टूडेंट्स को जानती हूँ जो ब्राइट स्टूडेंट्स रहे लेकिन क्रैक अब तक नहीं कर पाए, कुछ मार्क्स से जो है उनकी जो क्रैक करना है जो हर बार रह जाता है। लेकिन यहाँ अगर आपकी प्रेपरेशन की बात करें तो कौन से साल में आपने सीए का ये जो पूरा फर्स्ट स्टेज है वहां से आपने शुरुआत की और आज जो है अब आपको जाकर सफलता मिली?
मेरी 12th के एग्जाम्स मार्च 2018 में खत्म हुई थी, 9 मार्च 2018 में, और 11 मार्च 2018 से मेरी क्लासेस स्टार्ट हो गई थी for the first level CPT.
जी
So मेरे समय सीपीटी हुआ करता था, अभी तो सीए फाउंडेशन आ गया है।
जी
तो मेरी पहली एग्जाम सीपीटी थी जून 2018 में, जो मैंने पास किया जुलाई 2018 में, जिसका रिजल्ट आ गया था।
जी जी
जैसे ही फर्स्ट लेवल हुआ उसके बाद ऑलरेडी मेरी क्लासेस स्टार्ट हो गई थी for the second level inter CA।
जी। अच्छा, सीपीटी की बात करें, मतलब स्टेज वाइज यहाँ पर मीत आपसे बात करेंगे, सीपीटी भी आपने एक ही बार में कर लिया था?
हाँ, सीपीटी में एक ही बार में हो गया था।
अच्छा, फिर अगर आए सेकंड स्टेज पर?
तो वो भी एक बार में हो गया था। तो जैसे ही सीपीटी एग्जाम्स हुई ना, तो हमारी क्लासेस थोड़ी रिजल्ट्स के पहले ही स्टार्ट हो गई थी, ताकि जिसको अगर जैसे ही रिजल्ट्स आते तो ऐसा ना हो कि मेरा सिलेबस थोड़ा पीछे रह जाए।
जी जी
तो एग्जाम्स के 10 दिन बाद मेरी क्लासेस स्टार्ट हो गई थी, एग्जाम्स के एक महीने बाद रिजल्ट आ गया था और मेरी पढ़ाई तो वैसे ही चालू हुई थी।
जी
तो मेरी ये पढ़ाई एक साल तक चलती रही। फिर मई 2019 में मेरी इंटर सीए की एग्जाम्स हुई, जिसका रिजल्ट आपने अभी थोड़े समय पहले बताया था।
जी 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 जी।
उसके रिजल्ट आई, उसके बाद हमारा रहता है कि हमें 3 साल किसी दूसरे प्रैक्टिसिंग सीए के अंडर आर्टिकलशिप करना होता है।
आर्टिकलशिप, जी
तो सितंबर 2019 में वो स्टार्ट हो गई थी। तभी मुझे ये रियलाइज हो गया था कि अभी अगर मैंने वापस से पढ़ाई शुरू नहीं की, एक बार मेरा किताबों के साथ टच चला गया ना, वापस से वो रिदम लाना, उसको बनाए रखना और देखना कि वो एंड तक बने रहे, वो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा मेरे लिए।
जी जी
इसीलिए आर्टिकलशिप स्टार्ट होते उसके 1-1.5 महीने में मैंने अपनी सीए फाइनल की क्लासेस भी शुरू कर दी थी। तो शुरुआत में तो सिर्फ वीकेंड क्लासेस होती थी 6-7 घंटे, बट तभी मैं कोशिश करता था, सिंस मैं अभी बहुत काम में नया नया हूँ तो मुझे उतना भी काम कभी मिलेगा नहीं, जो होगा बहुत बेसिक लेवल होगा, वर्क प्रेशर भी लिमिटेड होगा।
जी जी। हम्म।
तो मैंने उसी अपॉर्चुनिटी का यूज करके ऐसा ट्राई किया कि जो मुझे आफ्टर ऑफिस आवर्स मिल जाए या कभी बिफोर ऑफिस आवर्स 1-2 घंटे में मिल जाए ना, तो जो भी पिछले हफ्ते पढ़ाया हो सर ने या मैम ने, उसको मैं थोड़ा थोड़ा रिवाइज करते जाऊँ।
जी। हम्म।
भले ही मैं अपना पूरा ज्यादा से ज्यादा घंटे ना दे पाऊँ, पूरा कुछ नया ना कर पाऊँ, बट एटलीस्ट जितना पढ़ाया है वो मैं रिवाइज करते जाऊँ। इससे मैं बुक्स के टच में रहूंगा, मैं अभी भी उस मेरा माइंडसेट वैसा रहे कि हाँ मुझे अभी भी पढ़ना है, मेरी पढ़ाई खत्म नहीं हुई है, सिर्फ दूसरा लेवल खत्म हुआ है, मैं काम कर रहा हूँ बट साथ में मुझे पढ़ना भी है।
जी।
तो इसीलिए आर्टिकलशिप के तुरंत ही बाद मेरी वो भी पढ़ाई स्टार्ट हो गई थी।
हम्म।
तो आर्टिकलशिप के स्टार्टिंग
जी। तो आर्टिकलशिप के दौरान आपने पढ़ाई की थी या खत्म होने के बाद ही शुरू की थी?
नहीं, आर्टिकलशिप के दौरान ही, जैसे ही आर्टिकलशिप स्टार्ट हुई ना, मेरी आर्टिकलशिप समझो सितंबर 2019 में स्टार्ट हुई थी, तो अक्टूबर के आसपास मेरी क्लासेस शुरू हो गई थी।
जी जी जी
सो सर पढ़ाते थे, क्लासेस भी होती थी और साथ में मैं भी थोड़ा थोड़ा कम से कम 1 घंटा, आधा घंटा, 2 घंटा मैं खुद कुछ ना कुछ रिवाइज कर लेता था।
जी
तो 2 साल तो ऐसे ही चला, कभी दिन में 1 घंटा, कभी 2 घंटा, कभी वीकेंड पे 3-4 घंटे, कभी पब्लिक हॉलीडेज पे 3-4 घंटे।
जी जी।
कभी कभी ऐसे भी टाइम आया जब भी काम बहुत ज्यादा होता था, जैसे सीए वालों के काम ड्यू डेट्स वगैरह होते, तो कभी लेट तक काम चले तो कभी मैं पढ़ नहीं पाया।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो तभी मैंने कोशिश की जो भी मैं,
मैं बात जानती हूँ कि वो कहने के लिए आर्टिकलशिप होती है, लेकिन फुल फ्लेजेड जॉब जैसा होता है, यानी ड्यू डेट्स हैं तो आप भी उसमें उतने ही भागीदार होते हैं।
हाँ वही सबका उतना ही रोल होता है, तो वो टाइम नहीं मिलता।
जी
तो तभी मैं इंश्योर करता कि एटलीस्ट मैं जो मिस आउट हो गया है ना, मैं उसको बैकलॉग के जैसे जल्दी से जल्दी अगले जब भी मैं पढ़ाई वापस स्टार्ट करूँ तभी मैं कवर कर लूँ उसके पहले।
जी।
तो 2 साल, 2-2.5 साल तो यही चलते रहा। फिर जैसे ही 2.5 साल,
अच्छा, एक चीज, एक मैं यहाँ पर आपको रोकूंगी, हम अभी दूसरे स्टेज इंटर पे हैं जहां पर आपकी 2019 में दूसरी रैंक ऑल इंडिया रैंक आई थी, लेकिन उस एग्जाम के कुछ वक्त पहले आपको कुछ kidney से रिलेटेड दिक्कत हुई थी, ऐसा कुछ भी हुआ था?
हाँ, सो जनवरी 2019 में मुझे पता चला कि मुझे किडनी स्टोन्स भी है।
जी।
तो मैं तो ऑनेस्टली बहुत डीमोटिवेट हो गया। तभी मुझे लगा कि मैं जुलाई
और ये कितने महीने पहले था ये एग्जाम से?
तो मेरी एग्जाम मई 2019 में थी, मई के एंड में, और जनवरी में मुझे पता चला।
जी। जी।
तो मेरा दो रीजन से मैं बहुत डीमोटिवेट हो गया था। एक तो मैंने इतने टाइम से मैं इतनी मेहनत करा हूँ और अभी मेरा पूरा पढ़ाई से टच छूट जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग में तो उसका पेन इतना होता है ना कि कुछ पढ़ ही नहीं पाते, मतलब खाना पीना भी मुश्किल हो जाता है, तो पढ़ना तो बहुत दूर की बात।
हम्म। जी। जी। जी।
और दूसरा ये था, जब भी मेरा मेन पढ़ाई करने का समय आया, जब भी मेरी सारी क्लासेस हो गई, जब भी सेल्फ स्टडी का मेन टाइम आया, तभी मेरे साथ ये हो रहा है। तो बस मैं तो बहुत डीमोटिवेट हो गया था। तो 10 दिन तो मेरे भी कुछ पढ़ाई नहीं हुई। फिर मैंने धीरे धीरे स्टार्ट किया, थोड़ी मम्मी ने मुझे मोटिवेट किया, थोड़ा मेरी बहन ने मुझे मोटिवेट किया कि कुछ नहीं, तूने अगर इतने टाइम से मेहनत किया तो अभी भी थोड़ा और मेहनत कर ले, थोड़ा और एफर्ट्स डाल दे, तो शायद जो तूने पहले मेहनत की है उसका शायद रंग आ जाए।
जी। हम्म।
और फिर उसका सच में रंग आ गया, जैसे मेरी मम्मी ने और बहन ने बोला उसका सच में रंग आ गया। तो मेरा ऑलमोस्ट मेरा एक मंथ उसके वजह से बिगड़ गया था।
जी। और जी। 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 और देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब भी एक कोई भी फिजिकल हेल्थ कॉम्प्लिकेशन आपको होती है तो हेल्थ तो अफेक्ट होती है, साथ में मेंटली एक मेंटल टोल भी आपके ऊपर आ जाता है, वो भी खास तौर पर तब जब आपका एग्जाम जो है वो नज़दीक हो। और ये कोई छोटा मोटा एग्जाम नहीं है जिसकी आप एक महीने पहले तैयारी कर लें और वो बहुत हो जाएगा। सीए का एग्जाम है, बड़ा एग्जाम है, तो कहीं ना कहीं मेंटल टोल जो है इस बात की वजह से आप पर आया था।
हाँ, बहुत आया था। तो इसलिए ना वो मेंटल टोल की वजह से एक तो वैसे ही मुझे पेन होते रहते थे, उसमें भी मेरे क्लासेस के लास्ट के कुछ 5-6 दिन बाकी थे।
जी।
तो मेरे दिमाग में बार बार यही चलता था कि अभी मैं पढ़ाई कैसे करूंगा, अभी मैं पढ़ाई कैसे करूंगा, क्लास में मैं ध्यान कैसे दूंगा। उसकी वजह से मेरा थोड़ा ध्यान यहाँ वहाँ होता था।
जी।
कभी मैं इतना डिमोटिवेट हो जाता कि मुझे नींद भी नहीं आती थी। बट ऐसे ही समय पे शायद फैमिली काम आती है, इसी चीजों के लिए शायद फैमिली होती है, मम्मी होती है, बहन होती है।
बिल्कुल।
तो उन्होंने ही मुझे धीरे धीरे समझाया कि देख, तू जितना ज्यादा सोचेगा ना उतना तू अपना टाइम और वेस्ट करेगा।
जी।
उससे अच्छा वो सब छोड़, भले तू आधा घंटा पढ़ ले दिन में, बट ये सब चीजें सोच के टाइम वेस्ट मत कर।
जी।
तू आधा घंटा पढ़ लेगा ना, वो तेरे 2 घंटे वेस्ट करने से ज्यादा फ्रूटफुल होगा। तो मुझे भी बहुत मेंटली बहुत अफेक्ट हुआ था, बहुत डीमोटिवेट हो गया था। मुझे ऐसा लगा कि एग्जाम देना भी चाहिए कि नहीं, कि मैं अटेम्प्ट पोस्टपोन कर लूँ, शायद मैं अच्छे से मेहनत करके अच्छे मार्क्स से डेफिनेटली पास हो जाऊंगा।
हम्म। जी।
बट वो टाइम भी बोला कि देख, तू अटेम्प्ट पोस्टपोन करेगा, तुझे क्या पता वापस से कुछ हो गया तो वापस से, अभी वैसे भी तेरा इतनी तूने मेहनत करी ली है, वापस से तुझे सब कुछ वापस से करना पड़ेगा, जो चेंजेस आएंगे वो।
हम्म। तो यानी ये माने कि हेल्थ ऑब्स्ट्रक्शन तो था ही, लेकिन साथ ही साथ हेल्थ के साथ साथ जो मेंटल ऑब्स्ट्रक्शन एक बनता है जब भी ऐसी कोई स्थिति आती है, तो वो आपने ओवरकम कर लिया। और ना सिर्फ ओवरकम किया बल्कि आप एग्जाम में बैठे और 2019 में आपकी दूसरी रैंक भी आई।
हाँ बराबर। सो वो ओवरकम एक्चुअली मैंने नहीं किया, वो मेरे फैमिली ने करवाया एक्चुअली।
तो सारा खेल दिमाग का है, सारा खेल मेंटल है। जी। जी।
सो हाँ, तो सक्सेसफुली फॉर्चुनेटली मैं वो कर पाया और वो तो वो दिन मैं कभी नहीं भूल पाऊंगा। और एक्चुअली उससे मुझे एक बहुत अच्छी लर्निंग मिली कि ऐसे समय पे जब भी मैं सबके साथ चलते चलते अचानक से मैं पीछे हो गया, जब सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही थी तभी मैं कुछ अच्छा आगे बढ़ पाया।
जी जी।
तो अभी तो मैं सब बराबरी पे है, सबकी प्रिपरेशन एक साथ चल रही है, मुझे कुछ हेल्थ इश्यूज नहीं है, तो अभी तो मैं डेफिनेटली आगे बढ़ पाऊंगा।
हम्म।
तो उसकी वजह से मैं और अपना 100%, 200%, 300% एफर्ट्स डाल पाया CA final के लिए।
जी
तो उससे बहुत अच्छी सीख मिल गई मुझे।
जी। अच्छा। जी जी। अब इंटर हुआ, उसके बाद आते हैं CA final के स्टेज पर। सबसे पहले तो ये बताइए कि दोनों ग्रुप्स जो होते हैं, इसमें दो ग्रुप्स में बटा हुआ होता है, दोनों ग्रुप्स आपने साथ में दिए या अलग अलग दिए थे?
हाँ, सो दोनों ग्रुप्स मैंने साथ में दिए। तो कैसा रहता ना, रैंक के लिए हाँ, पहला ही अटेम्प्ट था।
जी। और पहला ही अटेम्प्ट था आपका? जी जी।
तो रैंक जो जिनको रैंक आती है ना उनको दोनों ग्रुप साथ में देना पड़ता, तो वो ऐसा कंडीशन रहता ही है।
जी।
तो मैंने भी दोनों ग्रुप साथ में ही दिया था, दोनों लेवल पे, सीए इंटर भी और CA final भी।
ओके ओके। जी। और आपकी, क्योंकि हम तैयारी की लगातार बात कर रहे हैं, तो कितने घंटे जो हैं वो आपको पढ़ाई में अपने देने पड़ते थे? और क्योंकि जो दर्शक हैं, स्टूडेंट्स हैं, जो आपके जैसे और एस्पिरेंट्स हैं, they definitely look up to you now कि मीत की कैसे जो है वो फर्स्ट रैंक आई, तो जानना चाहते हैं स्टूडेंट्स भी कि भाई कितने घंटे पढ़ते थे आप, और सच सच बताना बिल्कुल मीत।
एकदम सच। तो मैं ऑनेस्टली बोलता हूँ, मैंने ना इंटर सीखे वापस से इंटर से मैंने एक सीख सीखी कि अगर मैं अपना टाइम ट्रैक करूंगा ना तो सिर्फ मैं अपना टाइम ही ट्रैक करते रह जाऊंगा। मेरा जो सिलेबस कवर करने का टारगेट होगा, समझो मुझे एक हफ्ते में इतनी चीजें कवर करनी है, वो मैं कभी कर ही नहीं पाऊंगा।
जी
तो उससे मैंने सीख ली और मैंने सोचा कि अब की बार अपना मैं डेली टारगेट जो होगा वो आवरली बेसिस पे करूंगा ही नहीं।
जी
अब की बार मैंने अपना टारगेट सेट किया कि आज दिन में मुझे 2 चैप्टर, 20 क्वेश्चन, 3 कॉन्सेप्ट ऐसे कुछ भी कवर करना है।
जी
तो इसीलिए मैं सच बताऊं, मुझे आज
जी। तो टॉपिक वाइज कहीं ना कहीं आपने किया और आवरली बेसिस पर उसको नहीं डिवाइड किया।
नहीं, फिर भी जब भी मैं अभी अपनी मम्मी से बात करता हूँ कि मेरी प्रिपरेशन के टाइम आपके दिमाग में क्या चलता, मेरी प्रिपरेशन कैसी हो रही थी, तो मुझे ऐसा अंदाजा है कि समझो ना 10 से 12 घंटे तो होते ही थे दिन के प्रिपरेशन, डेली प्रिपरेशन 10 से 12 घंटे।
जी जी
और एग्जाम के टाइम तो इनफैक्ट कभी कभी 15-16 घंटे भी हो जाते थे।
जी। और बहुत मीत, कई बार हम टॉपर्स को ये बोलते बोलते ज़रूर सुनते हैं, चाहे वो स्कूल लेवल के टॉपर्स हों या इस तरह के जो बड़े एग्जाम होते हैं, खासतौर पर यहाँ हम ज़रूर सुनते हैं कि 14, 15, 16 घंटे, लेकिन ये मुमकिन कैसे हो पाता है? क्योंकि मैं तो नहीं मानती कि मैं कभी भी इतना जो है इतना पढ़ सकती थी कि वो डबल डिजिट वाली पढ़ाई तो मैं कभी भी नहीं करी, स्कूल में भी नहीं करी। तो ये कैसे मुमकिन हो पाता है? साथ ही साथ जो ब्रेक्स होते हैं आपके, मान लीजिए आपको स्ट्रेस बस्टर्स आप बोल लीजिए या रिलैक्स करने के लिए आप क्या करते थे?
सो मैंने ऐसा इंश्योर किया था, वो तो मुझे भी पता कि दिन में ना एक साथ 12 घंटे 14 घंटे अगर करना भी है मुझे तो वो मैं कर ही नहीं पाऊंगा, एक साथ तो कभी नहीं होगा।
जी जी
तो मैंने ऐसा इंश्योर किया था कि आफ्टर एवरी 3 आवर्स में 15-20 मिनट का ब्रेक ले लूँ। अभी उस 15-20 मिनट में मैं शायद कुछ स्नैक्स ले सकता हूँ, या शायद मैं अपनी मॉम से बात कर सकता हूँ, या मेरी बहन से बात कर सकता हूँ जो अभी यहाँ पे नहीं है, या फिर मैं कुछ नहीं तो मैं एक पावर नैप ले सकता हूँ।
जी जी
तो मेरा स्ट्रेस बस्टर बेसिकली ये 3 चीजें, या तो कुछ खा लूँ, या तो थोड़ी देर सो जाऊँ, या फिर मैं किसी से बात कर लूँ।
जी जी हम्म
और यूजुअली किसी से बात करना वो मेरी फैमिली मेंबर्स ही होता था। मेरा ऐसा था ना कि मेरे जो मेन दोस्त है वो सारे नॉन सीए फ्रेंड्स ही है, तो उनसे बात करो तो क्या पता मैं वापस, वो डर रहता था कि क्या पता।
जी। तो ये अच्छी बात है वैसे मीत, ये अच्छी बात है कि जो आपके फ्रेंड्स हैं वो ज़्यादातर सीए नहीं है, नहीं तो आपस में बात करके प्रेशर जो है वो कहीं ना कहीं घूम फिर कर आप उसी टॉपिक पर आ जाते हैं।
एग्जैक्टली। और जो सीए फ्रेंड्स भी होते थे ना, उससे मैं उनके साथ मैं कंपैरिजन करता कि तेरे कितने चैप्टर्स हुए, मेरे इतने चैप्टर्स हो गए, तेरे मॉक टेस्ट में कितना है, मेरे मॉक टेस्ट में कितना है, उससे मैं अवॉइड ही करता था।
जी जी।
तू अपने हिसाब से कर, मैं अपने हिसाब से करता हूँ, जैसा होना चाहे हो जाएगा बस।
और क्योंकि ब्रेक्स की भी हमें बात कर रहे थे, आपने कहा कि 13, 14, 15 घंटे जो है एक दिन में आप देते थे, हालांकि उसमें गैप्स होते थे, आप रिलैक्स करने के लिए भी मे बी एक पावर नैप लेते थे। इसके अलावा कोई और इंटरेस्ट आपके, कोई हॉबीज जिसमें आप टाइम डिवोट करते थे?
नहीं, सो मैंने ये दो चीजें इंश्योर की थी। एक तो मेरे जो भी हॉबीज है at least last 8 months of preparation मैं पूरी तरह छोड़ दूं, कि वो हॉबीज होता है ना, तो अगर मैं पढ़ाई करते समय भी वो दिमाग में कहीं ना कहीं बैक ऑफ the mind चलते रहता है।
जी
तो मैंने लास्ट के 8-10 मंथ्स में तो कम्प्लीटली गिव अप कर दिया था कि हॉबीज के ऊपर। और ऑफकोर्स सबसे मेन चीज तो मैं सोशल मीडिया से भी ऑफ चला गया था, ताकि दूसरों को देख के भी मेरे दिमाग में कुछ और दूसरे डिस्ट्रैक्शन ना आए, या फिर वो बोलते हैं ना फोमो जो बोलते हैं आजकल, मुझे वो ना हो।
जी जी
तो सोशल मीडिया से कम्प्लीटली ऑफ था। बट एक चीज तो जैसे बोलते हैं ना, एक चीज छोड़े तो दूसरी चीजों की कुछ ना कुछ लत लगी जाती है।
जी
तो वो शायद अच्छी लगती है या बुरी लगती है वो तो मुझे नहीं पता, बट मेरा एक ऐसा रूल था कि मैं डेली कम से कम 1 घंटा न्यूज़पेपर तो पढ़ता ही था।
बिल्कुल।
तो उससे मुझे बाकी बाहर की चीजों भी पता चल जाती है और कुछ अलग करने मिलता था। पूरे दिन तो पढ़ ही रहे, खा पी रहे, तो न्यूज़पेपर पढ़ के कुछ अलग मुझे पता चल रहा था।
जी
इनफैक्ट मेरा इतना था ना कि एग्जाम के बीच में भी जो दिन होते थे, छुट्टियां होती थी, उसमें भी मैं न्यूज़पेपर 1 घंटा तो पढ़ता ही था।
हम्म
तो बाकी सब हॉबीज छोड़ दी थी, पर एक मेरा न्यूज़पेपर रीड करने का रोज था ही, entire 10 months of last 10 months of my preparation.
ji. अच्छा मीत, एक बहुत बात यहाँ और टाइम मैनेजमेंट की अगर बात करें, क्योंकि आपने बताया कि किस तरह जो है आप 10-15 घंटे जो है वो पढ़ते थे और बीच-बीच में रिलैक्स करते थे। अगर हम बिल्कुल थ्योरेटिकल और बिल्कुल प्रैक्टिकल एग्जाम्स की यहाँ बात करें, सब्जेक्ट्स की बात करें, तो किस तरह सब्जेक्ट्स के बीच में आप टाइम डिवाइड करते थे? क्योंकि आपने कहा कि आप टॉपिक्स डिवाइड कर लेते थे कि आज ये 2-3 टॉपिक करने हैं, तो वो किस तरह से जो ये टाइम मैनेजमेंट आपका होता था वो कैसे हो पाता था?
सो मैंने ऐसा इंश्योर किया था कि मैं ना सबसे पहले जो भी सब्जेक्ट उठाऊँ उसका पहले मैं डिसाइड करता हूँ कि मुझे कितने नंबर ऑफ डेज में उसको कंप्लीट करना है।
जी
और मेरा यूजुअली ऐसा था ना कि एटलीस्ट मैं पहली बार जब भी पूरा सिलेबस कोई भी सब्जेक्ट का कवर कर रहा हूँ, वो टाइम पे मैं एक बार में सिर्फ एक ही सब्जेक्ट करूँ, क्योंकि ऐसा है ना सीए में बहुत सारे सब्जेक्ट्स में अंदर ही अंदर इंटरलिंकिंग होता है। तो अगर मैं 2-3 सब्जेक्ट साथ में पढ़ना चाहूंगा तो ऐसा होगा कि दूसरे कोई सब्जेक्ट में इंटरलिंकिंग है जो मैंने पहले सब्जेक्ट में कवर नहीं किया है, तो उससे वो और कंफ्यूजन बढ़ते जाएगा।
जी जी।
तो मैंने इसलिए ऐसा इंश्योर किया कि मैं एक बार में एक ही सब्जेक्ट करूँ। तो मेरा यूजुअली ऐसा था कि एक हफ्ता लूं मैं और एक हफ्ते में कैसे भी करके मंडे टू संडे में पूरा वो सब्जेक्ट कवर कर ही लूं। तो ऐसा मेरा यूजुअली इतना मैंने एकदम डिटेल में मैंने नहीं किया था। मैं यूजुअली वीकली बेसिस पर अपना टाइम टेबल बनाता था, ताकि क्या होना अगर एक दिन में मेरा कुछ ऊपर समझो मैंने आज सोचा कि मैं 2 चैप्टर्स करूंगा, पर समझो मेरा सिर्फ एक ही हो पाया या फिर 1.5 चैप्टर हो गया, तो वो मैं नेक्स्ट ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे में कवर कर पाऊँ। तो यूजुअली मैं अपना वीकली बेसिस पर टाइम टेबल बनाता, और जो ओवरऑल बेसिस पर टाइम टेबल था वो मैंने उल्टा प्रिपरेशन स्टार्ट किया था।
हम्म।
सो समझो मेरा एग्जाम 14 से स्टार्ट हुआ था, तो मैं 13 से कि मुझे एग्जाम के एक दिन पहले मुझे क्या पढ़ना है, एग्जाम के 2 दिन पहले मुझे क्या पढ़ना है, और ये 2 दिन पहले पढ़ा तो उसके एक हफ्ते पहले क्या पढ़ना है, ऐसे करके मुझे इतने रिविजन्स कवर करने, इतने टाइप की मुझे राइटिंग प्रैक्टिस चाहिए, ये कॉन्सेप्ट से मुझे ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा।
हम्म।
अगर मुझे समझो अगर कुछ ऊपर नीचे हो गया या समझो कुछ मैं अपने टाइमलाइंस मीट नहीं कर पाया, तो भी मैंने बफर रखा था वैसे बहुत।
हम्म।
तो ये प्लानिंग कैसा नहीं, ये मैंने प्लानिंग शुरुआत में ही कर दी थी, बट यूजुअली प्लान्स कभी फॉलो हो नहीं पाते पूरी तरह से।
जी
तो मैं ऐसा इंश्योर करके एवरी संडे बैठ के मैं वापस से अपना till the last date of exam मैं अपना अपडेट करते रहूँ टाइम टेबल पूरा।
जी जी। अच्छा मीत, एक बात कहते हैं कि हर किसी जो सक्सेसफुल आदमी है उसके पीछे औरतों का हाथ होता है, ऐसा कहते हैं। आप भी दो औरतों का जो जिक्र कर रहे थे लगातार, आपकी माताजी और आपकी बहन, इस पूरे प्रोसेस के दौरान यानी 2018 से जब आपने पढ़ाई शुरू की और अब तक, क्या कुछ उनकी तरफ से सपोर्ट रहा? क्योंकि ये जो बैकिंग है माँ बाप की तरफ से वो बहुत जरूरी होती है।
बराबर। सो मेरा तो ऐसा मानना है ना कि मैं अभी जो भी हुआ है मेरा, मैं सीए बन गया, रैंक आ गई, अच्छे मार्क्स आ जाए, मेरे हिसाब से उसका मेजोरिटी ऑफ the credit मेरे फैमिली को ही जाना चाहिए।
जी
मैंने तो क्या किया, मैंने तो सिर्फ पढ़ लिया, मैं एग्जाम दे के आ गया, but behind the stage, behind the curtains भी बहुत सारी चीजें होती है। अगर मुझे टाइमली ब्रेक्स चाहिए, हर 3 घंटे बाद समझो मुझे कुछ स्नैक्स चाहिए, तो वो मम्मी ने उसकी जिम्मेदारी ली थी कि वो टाइम पे रेडी हो।
जी बिल्कुल। जी।
मॉम को अपने कितनी सारी चीजें त्यागनी पड़ती, मॉम को खुद को अपना टाइम टेबल बनाना पड़ता था कि मैं ये टाइम पे मैं घर पे अवेलेबल रहूं ताकि मैं अपने बेटे को गर्म खाना या जैसा खाना चाहिए जो चाहिए मैं रेडी दे पाऊँ।
हम्म।
तो उनका तो बहुत बड़ा योगदान था।
हम्म।
वो अपनी बहुत सारी चीजें सैक्रिफाइस करती, वो कुछ भी मोबाइल पे करती, वो ऐसा इंश्योर करती कि वो अपने फोन की वॉल्यूम कम रखे ताकि मुझे डिस्टर्ब ना हो। अगर उनको घर की साफ सफाई करनी होती, वो ऐसा ये ध्यान रखती कि जब भी मैं अपना ब्रेक लूं तभी वो अपनी साफ सफाई करे ताकि मुझे कुछ डिस्टर्ब ना हो।
जी जी।
मेरी बहन ऐसा इंश्योर करती कि वो थोड़े थोड़े दिनों से मेरे से बात करती रहे, क्योंकि उन्होंने भले सीए ना किया हो पर उनको पता है कि ये सब ऐसी चीजों में ना बहुत सारी चीजें दिमाग में होती है, स्ट्रेस आते है तभी बहुत सारी चीजें डीमोटिवेट हो जाते, बहुत सारी चीजें छोड़ने का मन करता है।
हम्म। जी जी।
तो वो ऐसा इंश्योर करती कि वो थोड़े थोड़े समय से मेरे से बात कर पाए। वो पढ़ाई में हेल्प नहीं, वो मॉरल सपोर्ट देती, मोटिवेशन देती, वो मुझे बताती, वो हमेशा रियलिटी चेक देती कि तू तेरे साथ ये हो रहा है तो दूसरों के साथ भी कुछ ना कुछ तो हो ही रहा है, तेरा सब्जेक्ट पूरा नहीं हो रहा है तो किसी का कुछ और बुरा नहीं हो रहा है।
जी।
वो हमेशा रियलिटी चेक देती, मॉरल सपोर्ट देती, मोटिवेशन देती।
हम्म।
इनफैक्ट वो तो एग्जाम के दिनों के बीच में, एग्जाम के पहले भी मुझे बोलती कि तू बस एग्जाम पेपर पे ध्यान दे, तू ये मत सोचना कि तेरे मार्क्स कितना आएंगे, तू वो सब कुछ सोचना मत, तू खाली इतना देख कि तुझे पूरा पेपर लिख के आना है, तुझे सब कुछ लिख के आना है, तुझे जितना आता है वो अच्छे से अच्छी तरह से लिख के आना है।
हम्म। जी।
तो I think पढ़ाई एक चीज हो गया, उसका मेरे हिसाब से तो वो 10-15% होगा, बट जो मॉरल सपोर्ट, जो मेंटल सपोर्ट जो रहता है वो फैमिली की वजह से ही होता है पूरा।
जी। बिल्कुल।
तो I think Majority, मेरा तो बस चले तो रैंक में मेरे जगह मेरे मम्मी और मेरी बहन का नाम होना चाहिए।
ji.
मैंने तो सिर्फ पढ़ाई करके है।
<laughs> अच्छा ठीक है, जरा icai को हम रिक्वेस्ट कर देंगे इस बात की।
<laughs>
अच्छा मीत, एक बात और, क्योंकि आप अपने परिवार का यहाँ जिक्र कर रहे थे, आप अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आप जब 2 साल के थे आपके पिताजी का निधन हो गया था, तो कहीं ना कहीं वो बात, क्योंकि देखिए हम जब माँ बाप का जिक्र करते हैं हर स्टेज ऑफ लाइफ में आपकी वो बिल्कुल स्पाइन बनकर आपके साथ खड़े रहते हैं, जैसे आपने अपनी माताजी और बहन के लिए भी आपने बताया, तो कहीं ना कहीं कभी उनकी कमी खली कि अगर वो होते तो और ज़्यादा मैं स्ट्रांगली जो है सामने आ पाता।
कभी कभी मुझे लगता है हाँ कमी है, बट मेरी मम्मी ने ना हमेशा ये चीज इंश्योर की है कि ना मुझे कभी कमी ना, उन्होंने एक्चुअली मम्मी का डैडी का उन्होंने ऑलमोस्ट दोनों रोल निभा दिया और बहुत अच्छी तरह से निभा लिए।
जी। बिल्कुल।
तो हाँ कभी कभी लगता है कि हाँ चलो वो होते तो शायद और अच्छा होता, बट कभी कभी लगता है कि मम्मी ने इतनी मेहनत की है तो अगर मैं ऐसा सोचूं कि वो होते तो शायद और अच्छा, तो वो शायद मम्मी की इतनी मेहनत को शायद वो थोड़ा डिसरिस्पेक्ट करना हो जाएगा।
जी। जी।
नो डाउट वो होते तो शायद चीजें कुछ अलग होती, बट
जी। आपकी सोच बहुत अच्छी है मीत।
हाँ बट मम्मी ने ऐसा किया है ना कि मुझे कभी कमी महसूस ना होने दी, कोई भी चीज कोई भी तरह से, भले वो मेंटल तरीके से हो, कुछ भी तरह के तरीके से हो, हर टाइप का सपोर्ट उन्होंने ऐसा इंश्योर किया कि वो मम्मी भी बन जाए, वो मेरे डैडी भी बन जाए, वो सब कुछ बन जाए।
जी। जी। जी।
इनफैक्ट जब भी बड़ी बहन होती है ना, तो मेरी बड़ी बहन है तो मेरे बड़े भाई का भी अगर कोई शायद कोई बड़ा भाई होता तो उसकी भी कमी पूरी कर दी है। जब तक जीजू नहीं थे तभी मेरी बहन ने वो कमी पूरी की, जैसे जीजू आ गए तो उन्होंने मेरे बड़े भाई की भी कमी पूरी कर दी। तो मेरे घर वालों ने कभी ऐसा मुझे महसूस ज्यादा होने ही नहीं दिया कि घर में कोई एक मेंबर कम है।
इस बार जो आपने टॉप किया तो कहीं ना कहीं वो भी एक तरह की ट्रिब्यूट है जो आपने अपने पिताजी को दे दी।
डेफिनेटली अग्रीड, वो तो है ही है।
जी।
आई थिंक इससे अच्छा ट्रिब्यूट मैं शायद दे नहीं पाता हूँ उन्हें, उसके अलावा मुझे नहीं पता मैं और क्या दे पाता हूँ उन्हें।
जी। जी। जी।
जी, समझ सकते हैं मीत।
जी।
अच्छा, आखिरी एक बात के साथ हम अब ख़त्म करेंगे। अब स्टूडेंट्स जो आप मान लीजिए जो काफ़ी वक्त से ट्राई कर रहे होते हैं, क्योंकि मैं कहीं ना कहीं I can empathise with them and I think you too even, मतलब we have not been in their place, लेकिन उसके बावजूद भी फेलियर जब होता है तो बहुत धक्का लगता है। तो कहीं ना कहीं ऐसे स्टूडेंट्स जो सीए का एग्जाम, मैं जानती हूँ 8, 9, 10 साल से सीए के एग्जाम के प्रोसेस में वो लगे हुए हैं, लेकिन आज भी उनका क्लियर नहीं हो पा रहा है, ऐसे स्टूडेंट्स को आप क्या पीस ऑफ एडवाइस देना चाहेंगे?
सो मेरे पास उनके लिए 3 चीजें होगी बताने के लिए। सबसे पहले तो अभी रिजल्ट्स आ गए, तो मेरे हिसाब से बहुत लोग क्या करते हैं ना, फेल हो गए ना तो उसी दिन समझो 2 बजे रिजल्ट आ गए तो 4 बजे सीधा पढ़ने बैठ जाते हैं। मेरे हिसाब से वो बहुत ज्यादा घाई घाई में डिसीजन ले लिया। मेरे हिसाब से 2 दिन का ब्रेक लेना चाहिए। उसमें सबसे पहले सोचना चाहिए कि मैंने क्या चीजें नहीं की या फिर मैं क्या चीजें करना चाहता था और कर नहीं पाया। वो बैठ के सोचना चाहिए सबसे पहले मैं कहाँ कमी रह गई, मैंने क्या क्या गलतियां की। थोड़े अपने घर वालों से, मेरे हिसाब से तो सबसे बेस्ट तरीका है घर वालों से बात करनी चाहिए। वो शायद थोड़ा मोटिवेट कर पाए कि तू ठीक है, कुछ नहीं, फेलियर आ गए तो तू फेलियर को भूल जा, खाली उससे फेलियर को याद मत रख, बट जो फेलियर से सीखे मिली है, जो गलतियों से सीखना होता है वो सब सीख ले। तो सबसे पहली चीज तो होगी बैठ के एनालाइज करना कि क्या मेरी प्रिपरेशन में कमी रह गई थी। चाहिए तो किसी सीनियर से बात कर सके, घर वालों से बात कर सके, जो प्रोफेसर हो उनसे बात कर सकते हैं, अगर कोई दोस्त ये हो तो उनसे बात कर सकते।
जी।
तो पहली चीज होगी थोड़े 1-2 दिन का ब्रेक लेना और सोच रिफ्लेक्ट करना कि क्या चीजें रह गई थी और मुझे कैसे आगे क्या करना है। दूसरी चीज होगी कंसिस्टेंसी इंश्योर करना। तो बहुत लोग है ना, फॉर एग्जाम्पल कैसे करते हैं ना, मंडे को 12 घंटे पढ़ लेंगे, ट्यूसडे को 13 घंटे पढ़ लेंगे और वेडनेसडे को सिर्फ 6 घंटा पढ़ेंगे, थर्सडे को वापस ब्रेक ले लेंगे।
जी।
तो इससे क्या ना वो माइंडसेट कभी बैठ नहीं पाता कि मुझे रोज कंटिन्यूसली पढ़ते रहना है।
जी।
उससे अच्छा क्या होगा ना, रोज 8 घंटे पढ़ लेना वो भी चलेगा, धीरे धीरे बढ़ा लो, बट जितना भी पढ़े ना वो कंसिस्टेंटली पढ़ना चाहिए। तो जितने एफर्ट्स मैं आज डाल रहा हूँ उतने एफर्ट्स कल भी होने चाहिए, उतने एफर्ट्स परसों भी होने चाहिए और उतनी एफर्ट्स एग्जाम के लास्ट डे पे भी होने चाहिए। तो सब दूसरी चीज होगी कि कंसिस्टेंसी इंश्योर करना।
जी।
और थर्ड सबसे जरूरी चीज जो मैंने थोड़े समय पहले भी बोला, वो प्लानिंग होगी।
जी।
प्लान ऐसा होना चाहिए आज के अभी 8:30 बजे से लेके एग्जाम के लास्ट 5 बजे तक मेरा पूरा प्लान होना चाहिए। मैं आज पढ़ाई कैसे करूंगा, एग्जाम के एक दिन पहले कैसे पढ़ाई करूंगा, एग्जाम में लिखूंगा कैसे, एग्जाम के बाद क्या करूंगा, वो प्रॉपर प्लानिंग होनी चाहिए।
जी।
और ये नेचुरली बट ऑब्वियस है कि plans almost more than 60-80% plans अपने फुलफिल हो गए ही नहीं।
जी।
तो वो टाइम पे इमीडिएटली वो प्लान को जैसे रियलाइज हो कि मेरा प्लान अभी मीट नहीं हुआ है, अगर मैंने जो टारगेट रखा था वो मीट नहीं हुआ है, इमीडिएटली वो प्लान वापस से लास्ट तक अपडेट होना चाहिए।
जी। जी। जी।
अगर अपडेट करना रह गया ना तो जो चीज छूट गई वो हमेशा के लिए छूट जाएगी। तो 3 चीजें होगी, ब्रेक लेके रिफ्लेक्ट करना, कंसिस्टेंसी और प्लानिंग।
जी। जी।
अच्छा मीत, वैसे लगता है आपको मोटिवेशनल स्पीकर भी होना चाहिए?
<laughs> <laughs> सोच सकते हो उस बारे में भी, अभी तो वो भी सोच सकते।
अच्छा, वैसे सुना है कि आप सलाह भी देते हैं स्टूडेंट्स को?
हाँ, तो कैसा है ना, सो कोविड के बीच में ना कुछ सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ने मिलकर एक विजन सीए करके ग्रुप फॉर्म किया था।
जी।
उसमें वो सारे जो क्वालिफाइड सीएज है, रैंकर्स है, जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं एज अ सीए, उनको इकट्ठा किया और उसमें जो सीए एस्पायरेंट्स हो गए उनको भी ऐड किया। तो समझो किसी को कुछ अपना आर्टिकलशिप और पढ़ाई मैनेज नहीं हो रही है, किसी का टाइम टेबल नहीं बन पा रहा है, किसी को सब्जेक्ट स्पेसिफिक क्वेरीज है, तो उसमें हम it is like giving back to the society, हम लोग उनको थोड़ा हेल्प करने का ट्राई करते हैं जो भी हो पाए उसमें।
जी। जी। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका मीत हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करते हैं आपने कहीं ना कहीं सभी जो एस्पिरेंट्स जो हैं सीए बनने का सपना देखते हैं, कहीं ना कहीं एक चिंगारी उनमें जरूर जला दी है। उम्मीद करते हैं आपसे सभी स्टूडेंट्स इंस्पायर जरूर होंगे।
Thank you, thank you, thank you.